हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Gaur Classes पर। तो बच्चों, बहुत दिनों से बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे थे, sir RD Sharma, RD Sharma, RD Sharma से class 11 का बता दो क्या डिलीटेड है, क्या एक्सरसाइज छोड़नी है, क्या करनी है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो भाई आज मैं आपको वो चीज़ें बता तो रहा हूँ कि कौन सी एक्सरसाइज आपको class 11 में RD Sharma से नहीं करनी है। लेकिन जैसा कि अक्सर जब आप कहीं पर ट्रैवल करते हैं तो बसेस में लिखा होता है, ट्रेन्स में लिखा होता है कि भैया सवारी अपने सामान की खुद जिम्मेदार है। तो मैं बता रहा हूँ आपको सिलेबस, लेकिन आप अपने सिलेबस के लिए खुद जिम्मेदार हैं। उसका रीज़न ये है बच्चों, क्योंकि जो class 11 है उसमें मैं आपको जो बताऊंगा वो सीबीएसई के अकॉर्डिंग बताऊंगा कि सीबीएसई ने क्या सिलेबस दिया है, क्या आपको करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। लेकिन कई बार क्या होता है class 11 में, क्योंकि काफ़ी कुछ स्कूल्स के अपने हाथ में होता है, तो कई बार वो कुछ चीज़ें करवा देते हैं और कुछ चीज़ें छुड़वा देते हैं अपने हिसाब से। किसी टीचर को लगता है कि भाई ये चीज़ आनी बच्चों को ज़रूरी है, बेशक सीबीएसई ने डिलीट कर दी है, तो वो आपको करवा भी देंगे और आपको एग्ज़ाम में भी दे देंगे। और जो उनको लगता है कि भाई हाँ ये चीज़ आप स्किप कर सकते हैं, तो वो स्किप भी कर देंगे और वो एग्ज़ाम में भी नहीं आएगी। तो मैं जो बता रहा हूँ यहाँ पर इस वीडियो में वो सीबीएसई सिलेबस के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। आपके स्कूल में अगर कोई टॉपिक एक्स्ट्रा कराया जाता है तो डेफिनेटली आपको करना चाहिए। अगर कोई स्किप करवाया जाता है तो आपकी मर्ज़ी है कि आप उसको स्किप करना चाहते हैं या नॉलेज गेन करने के लिए उसको करना चाहते हैं, ठीक है। तो अगर आपका सिलेबस मेरे सिलेबस से थोड़ा सा डिफरेंट हुआ, कहीं पर कोई एक्सरसाइज कम या ज़्यादा हुई, तो that means आपके स्कूल में वो चीज़ें कराई जा रही हैं या फिर नहीं कराई जा रही। तो जो सबसे पहले जब term 1 की हम बात करते हैं तो term 1 के अंदर पहले चैप्टर के अंदर ही काफ़ी कुछ डिलीट कर दिया गया है, क्योंकि जो पहला चैप्टर है आपका उसमें जो प्राइम नंबर्स था उसका टॉपिक पूरा का पूरा हटा दिया गया है। जो कॉम्प्लेक्स नंबर है उसका पूरा टॉपिक हटा दिया गया है। बाइनरी नंबर्स में ऑलरेडी आपको हटा हुआ था, लेकिन बहुत से बुक्स के अंदर आपको बाइनरी ऑपरेशंस दिए होते हैं, तो बाइनरी ऑपरेशंस आपके सिलेबस में नहीं है अकॉर्डिंग टू सीबीएसई। तो यानी अगर हम पहली तीन एक्सरसाइज की बात करें जो कि पूरी की पूरी प्राइम नंबर के ऊपर डिपेंड करती है कि प्राइम नंबर, उसके बाद फिर उसके जो इंक्रिप्शंस होता है प्राइम नंबर से हम इंक्रिप्शन कैसे करते हैं, या जो कॉन्ग्रेंस होता है, वो सब चीज़ें यहाँ पर पहली तीन एक्सरसाइज में आती हैं। वो तीनों एक्सरसाइज आपको नहीं करनी अकॉर्डिंग टू सीबीएसई। 1.4 में आपको सिर्फ फर्स्ट क्वेश्चन करना है जिसमें डेसिमल्स बाइनरी से डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं ये आपको बताया गया है। उसके बाद के जो क्वेश्चन है वो सारे ऑपरेशन बेस्ड क्वेश्चन है। अगर आपके स्कूल में कराएं ऑपरेशन तो डेफिनेटली आपको करने चाहिए, अदरवाइज आप इसको स्किप कर सकते हैं। एक्सरसाइज 1.5, 1.6 दोनों एक्सरसाइज कॉम्प्लेक्स नंबर की एक्सरसाइज है। ये टॉपिक भी कम्प्लीटली आपके सिलेबस से डिलीट कर दिया गया है, तो इसको भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ पर एक्सरसाइज 3.3, 3.4, 3.5, 3.6 ये जो एक्सरसाइज है ये लॉग चैप्टर्स की है, लॉगरिथम चैप्टर्स की है, जिसमें आपको यूजेज ऑफ टेबल्स के ऊपर डिपेंड क्वेश्चन है, तो टेबल का यूज़ भी आपके सिलेबस में नहीं है, तो ये एक्सरसाइज भी आप स्किप कर सकते हैं, कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू सीबीएसई।
अगर हम बात करें 15.4 चैप्टर की, 15 चैप्टर जो आपका वो हो, I think कौन सा चैप्टर है, एक बार चैप्टर हम देख लेते हैं। 15 चैप्टर है आपका फंक्शंस का। फंक्शन में जो ऑपरेशंस और रियल फंक्शंस हैं वो यहाँ पर स्किप कर दिए गए हैं, तो उसको आपको करने की ज़रूरत नहीं है। एक्सरसाइज 29.3, 29.4, 29.5, 29.7, ये सारी एक्सरसाइज आपको नहीं करनी है, क्योंकि यहाँ पर जो ये आपको टॉपिक्स दिए गए हैं ट्रुथ टेबल से रिलेटेड हैं और ट्रुथ टेबल आपके सिलेबस से भी स्किप कर दी गई है, हटा दी गई है। चैप्टर 22 पूरा का पूरा ही डिलीट कर दिया गया है, क्योंकि इसके अंदर जो टॉपिक आपको दिया है वो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी यानी मीन मीडियन मोड कैसे निकालते हैं, जो ऑलरेडी आप क्लास टेंथ में पढ़ चुके हैं, तो वो टॉपिक आपके यहाँ से अभी हटा दिए गए हैं। अब अगर हम बात करें आपके टर्म टू के सिलेबस की, तो टर्म टू के सिलेबस में एक्सरसाइज 10.6 आपको नहीं करनी है, because इसमें आपको सर्कुलर परमुटेशन दिया गया, सर्कुलर परमुटेशन आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, तो वो आपको बाकी परमुटेशन आपको करना है, लेकिन सर्कुलर परमुटेशन नहीं करना है, जिसमें आपको सर्कल में गोल गोल घूमना है और वहाँ पर परमुटेशंस निकालने हैं। 11.3 इसमें मिक्स प्रॉब्लम आपको दे रखी है परमुटेशन एंड कम्बिनेशन की, लेकिन सीबीएसई का जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग आपका जो सिलेबस है अप्लाइड मैथमेटिक्स का, उसमें सिर्फ बेसिक इंट्रोडक्शन है कि परमुटेशन क्या होता है, कॉम्बिनेशन क्या होता है, उसके जो बेसिक बेसिक क्वेश्चंस हैं वो आपको करने हैं, मिक्स्ड क्वेश्चंस की आपको ज़रूरत नहीं है करने की। 18.6, 18.7, 18.8 ये एक्सरसाइज डिफ्रेंशिएशन की है। डिफ्रेंशिएशन में भी आपको सिर्फ रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया है कि बेसिक डिफ्रेंशिएशन जिसमें आप फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट सीखते हैं, फर्स्ट डेरिवेटिव से आप आ, कैसे निकालते हैं, और उसके बाद जो बेसिक बेसिक डेरिवेटिव हैं, चेन रूल, प्रोडक्ट रूल और उसके अलावा क्वोशेंट रूल, इन सबसे आप डेरिवेटिव कैसे कर सकते हैं, ये बस यहीं तक आपको सिखाया गया है। उसके आगे जो डेरिवेटिव्स हैं इम्प्लिसिट फंक्शंस के, पैरामीट्रिक फंक्शंस के, या फिर टेंजेंट नॉर्मल वाला जो चैप्टर है 19 चैप्टर, ये भी डेरिवेटिव का एक पार्ट है, डिफ्रेंशिएशन का एक पार्ट है। तो ये सारे के सारे चैप्टर आपके हटा दिए गए हैं, यानी डिफ्रेंशिएशन आपको इतना सिखाया गया है जितना आपको ये समझ में आ जाएगी किसी चीज़ का डिफ्रेंशिएशन कैसे किया जाता है। तो डिफ्रेंशिएशन जो टॉपिक है आपको बहुत अच्छी तरह करना चाहिए, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में काफ़ी कुछ चैप्टर जो है डिफ्रेंशिएशन के ऊपर डिपेंड करते हैं, तो इनको आप अच्छी तरह से सीख लें ताकि ये वाले जो टॉपिक जो स्किप हो गए उनको भी आपको ट्वेल्थ में जाके एक बार सीखना पड़ेगा, तभी आप आगे जाके कैलकुलस को कर पाएंगे। तो ये मोटा मोटा आइडिया था जो कि सीबीएसई के अकॉर्डिंग आपको बताया मैंने कि RD SHARMA से ये एक्सरसाइज आपको नहीं करनी है, लेकिन फिर एक बार मैं आपको रिमाइंड करा रहा हूँ कि आपका सिलेबस आपके स्कूल के अकॉर्डिंग भी थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। अगर आपके स्कूल टीचर ने जो एक्सरसाइज यहाँ पर स्किप हो रखी है वो करा रखी है तो डेफिनेटली आपको वो करनी चाहिए, एग्ज़ाम में आपके वो आ सकती हैं, और जो स्किप करवा रखी हैं उनको आप स्किप कर सकते हैं, आ, क्योंकि वो आपके एग्ज़ाम में नहीं आएंगे because आपके जो स्कूल टीचर हैं उन्होंने वो एक्सरसाइज नहीं करवाई है। तो ये सब चीज़ें आई थिंक आपको समझ में आ गई होगी। इसके अलावा बहुत से बच्चों के जो क्वेश्चंस आ रहे थे कि सर पिछले साल की कुछ वीडियोस हैं वो उनको मिलती नहीं है, तो आप उसको देखो प्लेलिस्ट में आप जाओगे तो सारी की सारी जो वीडियोस हैं वो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी। अब लैक ऑफ टाइम मैं नई सीरीज़ सारी की सारी कंटिन्यू नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि स्कूल्स खुल गए हैं, मेरे भी स्कूल्स हैं, कोचिंग क्लासेस भी हैं और Youtube भी है, तो काफ़ी कुछ है। आ, तो पूरी की पूरी जो सीरीज़ है वो मैं नहीं कर पा रहा हूँ। मैं कोशिश करूँगा आपके लिए जो एमसीक्यू सीरीज़ है वो मैं ज़रूर लेकर आऊँ ताकि आप एग्ज़ाम प्रैक्टिस कर सकें। लेकिन एम एल अग्रवाल का सारा का सारा कंटेंट अवेलेबल है, Chapter 1 से लेकर लास्ट चैप्टर तक जो भी सारा सारा एम एल अग्रवाल का कंटेंट आपके पास अवेलेबल है। कुछ मैंने इस साल बना दिए हैं, कुछ ऑलरेडी पिछले साल के हैं। धीरे धीरे मैं कोशिश करूँगा कि जो पिछले साल की वीडियोज़ है जिनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है उनको मैं दोबारा बना सकूँ। लेकिन इन बिटवीन आपको ये परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि कंटेंट आपके पास नहीं है, कंटेंट सारा अवेलेबल है। कोशिश मैं करूँगा जल्दी से जल्दी नई सीरीज़ भी लाने की, प्लस एमसीक्यू सीरीज़ भी आपके लिए लाने की। तो आज की इस video में इतना ही। Thanks to all of you.